Hallelujah, praise the Lord. प्रभु यीशु मसीह में मेरे सभी बहन भाइयों को जय मसीह की। मैं आप सबका स्वागत करती हूँ हमारे इस YouTube channel yahowa shalom TV पर, जिस पर आप हर रोज परमेश्वर के पवित्र वचनों को सुनते हैं। आज की इस वीडियो में हम परमेश्वर के पवित्र वचन को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। ये वचन परमेश्वर के दास प्रेरित ankur narula जी के द्वारा लिखे गए हैं और हमारा ये विश्वास है कि इन पवित्र वचनों को सुनना आपके जीवन में एक बड़ी आशीष को लेकर आएगा। तो पूरे विश्वास के साथ इन पवित्र वचनों को पूरा सुने। आज का सामर्थ्य वचन, प्रार्थना एक उत्तम कार्य है। जैसा कि परमेश्वर के पवित्र वचन प्रेरितों के काम 20 अध्याय उसके 35 वचन में लिखा है, मैंने तुम्हें सब कुछ करके दिखाया कि इस रीति से परिश्रम करते हुए निर्बलों को संभालना और प्रभु यीशु के वचन स्मरण रखना अवश्य है, जो उसने आप ही कहा है, लेने से देना धन्य है। मेरे प्रियो, पवित्र बाइबल बताती है कि लेने से देना धन्य है, मुबारक है, आशीषित है। इसका मतलब क्या है? ये कि जब आप अपनी प्रार्थना करते हो, जब आप अपने बीजों को बोते हैं, या जब आपका शरीर, आपका घर परमेश्वर के कामों के लिए इस्तेमाल होगा। परमेश्वर में आशीषित होना और अपने बंधनों से किस तरह बाहर निकलना है। जब आप परमेश्वर के भवन में जाते हैं तो आप अपनी आंखों से देखते हैं कि आपको परमेश्वर का आत्मा छूता है और वो आपकी प्रार्थना करने में अगुवाई करता है। और फिर जब आप प्रार्थना करते हो तो पवित्र बाइबल कहती है कि वो आपको सुरक्षित भी रखता है और आशीषित भी करता है। यही कारण है आज जो लोग दूसरे लोगों के लिए प्रार्थना करते हैं वो ज़्यादा आशीषित होते हैं। मेरे प्रियो, अगर आपने भवन में जाकर प्रार्थना को नहीं किया और आपको अभी भी लगता है कि इस रविवार भवन में जाऊंगा या रविवार को जाकर आमीन बोलूंगा तो मैं आज़ाद हो जाऊंगा, पर वो तो परमेश्वर का आपके लिए ब्रेकफास्ट है जो अपने बच्चों को मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन असल मकसद है परमेश्वर के कामों के लिए अपने आप को तैयार करना है, ताकि वो आपके शरीर को, आपके फाइनेंस को, आपके दिमाग को, आपकी शिक्षा को, आपके वरदान को इस्तेमाल करके आपको आशीषित कर सके। क्योंकि पवित्र बाइबल में आशीषें लेने का कोई और जरिया, कोई और तरीका नहीं है।
क्योंकि ज़्यादातर लोगों ने प्रार्थना को राशन लिस्ट की तरह बना दिया है और उसके बाद वो आमीन बोलते हैं और उन्हें लगता है कि प्रार्थना करने का मतलब है मांगना। मांगना मतलब अपनी सभी आशीषों के लिए, अपनी बरकत के लिए, लेकिन हर बार ये प्रार्थना काम नहीं आती। मेरे प्रियो, प्रार्थना एक काम है। जिस तरह संसारिक रीति में जो लोग काम नहीं करते हैं वह पीछे रह जाते हैं। अगर आप प्रार्थना नहीं करेंगे तो आप मजदूरी नहीं पाएंगे। और आप प्रार्थना को धार्मिक रीति से मत लें, बल्कि प्रार्थना का महत्व समझें। आपको ये समझना पड़ता है कि परमेश्वर का अपने पास बुलाने का एक बड़ा मकसद है। अगर आप इस बात को समझ जाएंगे और प्रार्थना करने के लिए बैठेंगे और दूसरों के लिए प्रार्थना करेंगे तो परमेश्वर उसका भी उत्तर देगा और आपको भी आशीषित करेगा। आमीन। प्रार्थना। तो आइए अब हम इस पवित्र वचन के अनुसार परमेश्वर के सामने अपनी प्रार्थना को करें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। परमेश्वर, मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप मुझे प्रार्थना करने की आत्मा से परिपूर्ण कीजिए, ताकि मैं प्रार्थना को एक महत्व के रूप में समझकर दूसरों के लिए प्रार्थना कर सकूं। प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में हम मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन। आज के इस पवित्र वचन के पढ़े और सुने जाने के द्वारा परमेश्वर आप सबको बहुतायत से आशीषित करे। सबको जय मसीह की।